क्या भारतिय जन्ता पार्टी की केंद्र सरकार इतनी भी काबिल नहीं है कि दिल्ली जैसे शहर की कानून विवस्था को ठीक रख सके दिल्ली तो राज्य भी नहीं मानते लोग इसको तो कहते हैं कि ये तो एक शहर है तो भाई आपसे एक पचास बाई पचास किलोमीटर का शहर नहीं समल रहा है आपसे आप क्या देश के बॉर्डरों को समालोगे एक दिल्ली शहर जो देश की राजदानी है जिसके अंदर सीब्याए का हेड़कॉर्टर है इड़ी का हेड़कॉर्टर है परदानमंत्री IGH सर्ड वने सुप्रीम है हाइ कोइस सारे मंत्रालेजерв की संसध लालकिला इंडिया गेट है आपका पूरा पूरा पंत्र है दिल्ली पुलिस है एनसजी है सारे तो यहां पे आपके कौन सा इसा विभाग है सुरक्षा से जड़ा हुआ जिसका हेड़कौाटर दिल्ली में नहीं है उसका सबसे ऊपर बैठने वाला अफसर यहां पे है और आपके यह हालात हैं कि दिल्ली के अंदर हर गैंग त पार्तिय जन्ता पार्टि जो दिल्ली कें अंदर कह रही है हमें ये भी दे दो वह वह बहुत दिखाओ तुम जम्मु कश्मीर में हम लाएं गया 10 अस पर 30 साल से देश को बता रहे हैं नहीं हमें कश्मीर की जिम्मेदारी मिल जाय तो हम यह कर देंगे यहीं कहते हैं थे नहीं कि हमें बताओं हम करके दिखाएंगे दस साल से इनके पास कश्मीर की सुरक्षा विवस्ता है पहले महभूबा मुफ्ती के साथ यह सरकार में थे उसके बाद इन्होंने सरकार गिराके उसको कबजे में दे लिए उनिटर्टरी बना दिया आज भी इन उनने उनके नाम पर राजनी ती तो की वगड़ उनको वापिस कश्मीर में बसाया नहीं जो कश्मीरी पंडित अब तक वहां पर रह रहे थे नौकरियां कर रहे थे उनके सर पे ऐसे लगा लगा के उगरवादियों ने बोलिया मारी है और केंद्र सरकार कुछ नहीं कर पा करते हैं क्यों कर दी गई उन्होंने अपना क्लियर मेसिज दिया है उग्रवादियोंने कि हम यहां पर भार का आदमी बर्दाष्ट नहीं होने हो करेंगे केंद्र को क्या करना चाहिए था केंद्र को 5,000 लोग भेजने चाहिए केंद्र को कहना चाहिए हम भारतिये जनता प का ने कारे पार्तिय जनता पांटी कर्या चीए कि आप बदाएह पाँच हजार लोग उन्हां हिनको भीजना चीए और सुरक्षा देनी चीए उनको वहाँ पर फ्रैक्टरिया खुल वानी चीए पूरी तरीके से कानुन व्यवस्ता के अंदर फेल भारतिय जन्ता पार्टी पूरे देश के सामने एक्सपोस्ट जोकि ना इंसे कश्मीर समला ना इनसे पुर्वत्तर के अंदर चीन समला वो तो छोड़ दीजिए इनसे दिली नी समल रही दिली की कानूनियों बस्ता नी समल रही